क्या आपको यूरिन पास करते समय दर्द या जलन हो रही है? पेट के नीचे हिस्से में दर्द और सूजन है? यूरिन में स्मेल आ रही है? बार बार यूरिन लग रही है लेकिन ठीक से पास नहीं हो रही है? तो ये सारे लक्षण इशारा करते हैं कि आपको यूरिन इन्फेक्शन हुआ है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ace Moms में, जहाँ हम आपको देते हैं महिलाओं और बच्चों से जुड़ी हुई ढेर सारी ज़रूरी जानकारियाँ। वैसे तो ये आजकल लड़कियों और महिलाओं में बहुत आम हो गया है और इतना ही नहीं, आठ साल की उम्र से ही लड़कियों को होने लग गया है। और अगर समय रहते इसका इलाज ना किया जाए या लक्षणों पर ध्यान ना दिया जाए तो ये काफ़ी खतरनाक भी हो सकता है। इसलिए मैंने सोचा इस पर एक वीडियो करना ज़रूरी है ताकि इनमें से कोई भी लक्षण अगर आपको खुद में या अपनी बेटी में दिख रहे हैं तो आप उन्हें कंट्रोल कर पाएँ। इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताएँगे कि ये इन्फेक्शन कैसे हो जाता है और अगर हुआ है तो कैसे कुछ टिप्स फॉलो करके आप इसे ठीक कर सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, यूरिन इन्फेक्शन के कारण और उससे बचने के उपाय। और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिले तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और जितना हो सके शेयर करिएगा ताकि बाकी लड़कियों और महिलाओं को भी हेल्प हो सके। तो सबसे पहले जानते हैं कि यूरिन इन्फेक्शन क्या होता है और कैसे हो जाता है। यूरिन इन्फेक्शन को यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी कहते हैं क्योंकि ये इन्फेक्शन हमारी यूरिन के रास्ते में किसी भी हिस्से में हो सकता है, जैसे किडनी, ब्लैडर और यूरेथ्रा। किडनी शरीर के सारे वेस्ट और एसिड्स को लिक्विड में बदलकर यूरिन के जरिए बाहर निकालने का काम करती है। किडनी से लेकर यूरिन बाहर निकलने तक का जो रास्ता होता है वो ई कोलाई बैक्टीरिया की वजह से संक्रमित हो जाता है तो उसे यूरिन इन्फेक्शन कहते हैं। लेकिन इस बैक्टीरिया के अलावा भी कई कारण होते हैं। पहला कारण हो सकता है लेस वाटर इनटेक। अगर आप पानी कम मात्रा में पीती हैं तो शरीर को गंदगी बाहर निकालने के लिए रिक्वायर्ड अमाउंट में लिक्विड नहीं मिलता और जो वेस्ट किडनी से होते हुए यूरिन के रूप में बाहर निकलता है वो यूरिनरी ट्रैक्ट पास नहीं कर पाता और पेट के नीचे के हिस्से में दर्द और सूजन आने लगती है। क्योंकि यूरिन पास नहीं हो रही है तो इन्फेक्शन फैलने लगता है। तो पानी की कमी शरीर में नहीं होनी चाहिए और अगर इन्फेक्शन हो भी गया है तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन करिए ताकि आपको अच्छे से यूरिन पास हो और शरीर से सारी गंदगी निकल जाए। इसके अलावा नारियल पानी भी इन्फेक्शन को कम करने में बहुत सहायक है। दूसरा कारण हो सकता है यूरिन रिटेंशन। कई बार लड़कियां और महिलाएं अक्सर यूरिन रोक लेती हैं, जैसे कहीं ट्रैवल कर रही हैं और टॉयलेट साफ ना हो, या रोड ट्रिप पर हो और टॉयलेट अवेलेबल ना हो, या फिर यूरिन आ रही है लेकिन किसी वजह से वॉशरूम नहीं जा पा रही हैं, तो यूरिन ट्रैक्ट में ज़्यादा देर यूरिन भरी रह जाने से ये इन्फेक्शन हो जाता है। ये खासकर छोटी लड़कियों के साथ होता है, तो प्लीज़ यूरिन को मत रोकिए। और अगर यही वजह है इन्फेक्शन की तो आप हो या बच्ची, दोनों तरल पदार्थ जैसे जूसेस और पानी का सेवन ज़्यादा करिए तो धीरे-धीरे इन्फेक्शन ख़त्म हो जाएगा। तीसरा कारण हो सकता है use of dirty and public toilet.
दोस्तों, यूरिन इन्फेक्शन फीमेल्स को ज़्यादा होता है और अगर आपका टॉयलेट साफ नहीं रहता है या आप पब्लिक टॉयलेट का इस्तेमाल कर रही हैं या बच्ची स्कूल जाती है तो स्कूल का टॉयलेट और आप ऑफिस जाती हैं तो वहाँ का टॉयलेट यूज़ करती हैं, तब भी इन्फेक्शन के चांसेस रहते हैं। तो लड़कियाँ हों या महिलाएँ, आजकल सबके पास टॉयलेट सैनिटाइजर होना चाहिए ताकि इन्फेक्शन से बचा जा सके। मैं कुछ अच्छी ब्रांड्स के टॉयलेट सैनिटाइजर्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके अगर चाहें तो ऑनलाइन इसे परचेज कर सकते हैं। चौथा कारण हो सकता है lack of proper hygiene during periods. Periods के समय पैड चेंज करते वक्त अगर आप पेल्विक एरिया को वॉश नहीं करती और ऐसे ही पैड लगा लेती हैं तो ब्लड पैड के केमिकल्स के साथ मिलकर इन्फेक्शन पैदा करते हैं। इसलिए पीरियड्स के समय पर आप हाइजीन का ध्यान रखिए और पेल्विक एरिया को वॉश करने के लिए इंटीमेट वॉश का यूज करिए ताकि इन्फेक्शन ना हो। और अगर इन्फेक्शन हुआ भी है तो उस एरिया को क्लीन रखिए ताकि इन्फेक्शन ना बढ़े। और केवल पीरियड्स में ही नहीं बल्कि इंटीमेट वॉश आपके पास हमेशा होना चाहिए, खासकर गर्भवती महिलाओं को भी इसका इस्तेमाल करना चाहिए। पांचवा कारण हो सकता है किडनी स्टोन। अगर आपको किडनी में पथरी की शिकायत है तब भी यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि किडनी में पथरी हमारी यूरिनरी ट्रैक्ट के किसी भी हिस्से पर बुरा असर डाल सकती है, जिससे यूरिन ठीक से पास नहीं होती और ये इन्फेक्शन का रूप ले लेती है। तो ऐसे में बीज वाली सब्जियाँ और बाहर का तला हुआ खाना ना खाएँ और पानी ज्यादा से ज्यादा पिएं। छठा कारण हो सकता है lack of oestrogen hormones during menopause. Menopause के समय एस्ट्रोजन हार्मोन्स बनना बंद होने लगते हैं तो इसका असर हमारे ब्लैडर और पेल्विस रीजन पर पड़ता है और यूरिन पर कंट्रोल नहीं होता और दर्द, जलन जैसी समस्याएँ होने लगती हैं। तो ऐसे में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। इसके अलावा मेनोपॉज में अपना ख्याल कैसे रखना है, इस पर मैंने एक वीडियो आपसे ऑलरेडी शेयर किया है, तो अगर ये आपका मेनोपॉज का टाइम है तो वो वीडियो ज़रूर देखिए, उसका लिंक मैंने आपसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया है। अगला कारण हो सकता है यूज ऑफ टाइट और सिंथेटिक अंडरवेयर। अगर आप बहुत टाइट और सिंथेटिक फैब्रिक के अंडरवेयर पहनती हैं तो उसके वजह से पसीना आता है और यही पसीना इन्फेक्शन पैदा करता है, जिससे आपके पेल्विक एरिया में इचिंग, जलन और दाने भी निकल आते हैं। तो आप कॉटन की और थोड़ी लूज अंडरवेयर पहनिए ताकि एयर पास आउट हो सके और स्वेटिंग कम हो। साथ ही जब भी आप कहीं बाहर आए जाएँ तो कपड़ों के साथ अंडरवेयर भी चेंज करिए और उस एरिया को इंटीमेट वॉश से धो लीजिए, क्योंकि हाइजीन मेंटेन करना भी बहुत ज़रूरी है। इसके बाद एक और कारण है जो शादी के बाद अक्सर महिलाओं को यूरिन इन्फेक्शन हो जाता है, वो ये है कि जब हम अपने पार्टनर के साथ रिलेशन बनाते हैं यानी इंटीमेट होते हैं तो हाइजीन मेंटेन नहीं हो पाता और इन्फेक्शन हो जाता है।
ये बात आप और आपके पार्टनर दोनों को समझनी होगी कि इंटीमेट होने से पहले या उसके बाद साफ सफाई का ध्यान जरूर रखें। तो दोस्तों, ये थे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के कुछ कारण और टिप्स। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि अगर आपको इन्फेक्शन हो चुका है तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला है avoid spicy food, caffeine and alcohol. ये सारी चीजें शरीर में वाटर रिटेंशन को बढ़ाती हैं। शरीर हाइड्रेटेड नहीं रहता तो जाहिर है कि यूरिन ठीक से पास नहीं होगी और इन्फेक्शन के बैक्टीरिया शरीर से नहीं निकलेंगे, इसलिए इन सारी चीजों के सेवन से बचिए। दूसरा है इंक्रीज लिक्विड इंटेक। जितना हो सके लिक्विड चीज़ों का सेवन करिए, जैसे छाछ, लस्सी, नारियल पानी, फलों का जूस, सब्जियों का जूस, खीरा, क्योंकि इनमें ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो बॉडी में इन्फेक्शन को ख़त्म करते हैं। इसके अलावा दही का सेवन ज़्यादा करें क्योंकि ये आपकी बॉडी में बुरे बैक्टीरिया को नष्ट करता है, इसलिए इन सब चीज़ों को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करिए। इसके अलावा include vitamin C in your diet. Vitamin C युक्त आहार भी यूरिन इन्फेक्शन को ख़त्म करने का बहुत अच्छा तरीका है। ये हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और साथ ही विटामिन सी वाली चीज़ें बॉडी में आसानी से घुलकर यूरिन के ज़रिए बाहर निकल जाती हैं और बॉडी को डिटॉक्स करने का ये तरीका बहुत अच्छा है। दोस्तों, यूरिन इन्फेक्शन केवल महिलाओं को ही नहीं बल्कि पाँच साल से ऊपर किसी भी लड़की को हो सकता है। अगर आपकी बच्ची पेल्विक एरिया में इचिंग करती है, उसे यूरिन पास करने में जलन होती है, तो इसे इग्नोर ना करें, वरना इन्फेक्शन बढ़ सकता है। खासकर जब लड़कियों के पीरियड शुरू हो जाते हैं तब इस इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो उन्हें साफ सफाई कैसे रखनी चाहिए ये उन्हें सिखाइए ताकि इन्फेक्शन ना हो। आप हो या बच्ची, अगर बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ रहा है, वेजाइनल डिस्चार्ज हो रहा है, यूरिन पास करने में जलन या दर्द हो रहा है, यूरिन ज़्यादा डार्क है या ब्लड आ रहा है या फीवर हो रहा है, तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करके टेस्ट कराइए ताकि सही समय पे इसका इलाज हो सके। और साथ ही हमारे टिप्स को भी फॉलो करिए ताकि ये इन्फेक्शन जल्दी ख़त्म हो सके, क्योंकि ये छोटा सा इन्फेक्शन कभी-कभी गंभीर बीमारी का रूप ले लेता है, तो इसे इग्नोर बिल्कुल मत करिए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारे इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को उन लोगों से शेयर करिएगा जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत है। अगर आपके इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। साथ ही अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे डायरेक्टली मैसेज भेज सकते हैं, उसका हैंडल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपसे शेयर कर दूंगी। जल्दी मिलेंगे हम अपने अगले और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपकी आज्ञा चाहती हूँ। नमस्कार।